हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डॉक्टर dharmvirbharti जी की कनुप्रिया इस काव्य रचना का अभ्यास करेंगे। कनुप्रिया यह डॉक्टर dharmvirbharti जी की रचना है। आधुनिक काल के रचनाकारों में डॉक्टर dharmvirbharti मूर्धन्य साहित्यकार के रूप में प्रतिष्ठित है। कनुप्रिया भारती जी की अनूठी और अद्भुत कृति है, जो कनु यानी कन्हैया की प्रिया अर्थात राधा के मन में कृष्ण और महाभारत के पात्रों को लेकर चलने वाला काव्य है। यह मिथक राधा और कृष्ण के प्रेम और महाभारत की कथा से संबंधित है। कनुप्रिया अर्थात कन्हैया की प्रिय सखी राधा। राधा को लगता है कि प्रेम त्याग कर युद्ध का अवलंब करना निरर्थक बात है। यहाँ कनु उपस्थित नहीं है, उन्हें जानने का माध्यम है सिर्फ राधा। राधा कृष्ण से महाभारत युद्ध को लेकर कई प्रश्न पूछती है। अभी हम काव्य देखेंगे। सेतु मैं नीचे की घाटी से ऊपर के शिखरों पर जिसको जाना था वह चला गया। हाय मुझी पर पग रख मेरी बाहों से इतिहास तुम्हें ले गया। यहाँ इस सर्ग में सेतु, इस सर्ग में राधा कान्हा से बात कर रही है। कान्हा यहाँ उपस्थित नहीं है। राधा कहती है, कान्हा, इतिहास की बदलती हुई इस करवट ने तुम्हें युद्ध का महानायक बना दिया, लेकिन इसमें बलि किसकी चढ़ी, यानी किस पर अन्याय हुआ, तो मेरे ही सर पर पैर रख तुम आगे बढ़े। घाटी का मतलब होता है वैली, यानी नीचे से ऊपर तक, यानी महानायक बनने तक का जो प्रवास है वो तुमने किया है और मैं यहाँ अकेली ही रह गई हूँ। आगे देखिए, सुनो कनु सुनो, क्या मैं सिर्फ एक सेतु थी तुम्हारे लिए लीला भूमि और युद्ध क्षेत्र के अलंघ्य अंतराल में। लीला क्षेत्र से उठकर युद्ध क्षेत्र तक पहुंच गए तुम। तुम्हें ईश्वरीय स्वरूप धारण किया, तुमने ईश्वरीय स्वरूप धारण किया। इसके बीच की जो अलंघ्य दूरी थी, ये बहुत बड़ी दूरी थी, इस उसके लिए तुमने मुझे ही सेतु बना दिया। अब इन सोने शिखरों मृत्यु घाटियों से बने सोने के पतले गूंथे तारों वाले पुल सा निर्जन निरर्थक कामता सा यहाँ छूट गया मेरा यह सेतु जिस्म, जिसको जाना था वह चला गया। यानी अब इन शिखरों मृत्यु घाटियों के बीच बना यह पुल निरर्थक लगता है। तुम्हारे बिना, तुम्हारे बिना यह मेरा शरीर कांपता हुआ रह गया है। अंततः जिसको जाना था वह तो मुझसे दूर चला गया।
अमंगल छाया। इस सर्ग में राधा के दो रूप दिखाई देते हैं, अवचेतन मन में बैठी राधा और चेतनावस्था में राधा जो कृष्ण के साथ है। यहाँ राधा खुद को संबोधित करती है। घाट से आते हुए कदम के नीचे खड़े कनु को ध्यानमग्न देवता समझ प्रणाम करने जिस राह से तू लौटती थी बावरी, आज उस राह से न लौट। राधा खुद को कहती है, घाट से आते हुए कदम वृक्ष के नीचे खड़े कनु को देवता समझकर मिलने, प्रणाम करने जिस रास्ते से तू जा रही थी उस रास्ते से आज मत जाना। उजड़े हुए कुंज, रौंदी हुई लताएं, आकाश पर छाई हुई धूल क्या तुझे यह नहीं बता रही कि आज उस राह से कृष्ण की अठारह अक्षौहिणी सेनाएं युद्ध में भाग लेने जा रही है। क्या ये उजड़े हुए कुंज, रौंदी हुई लताएं, आकाश में उठे धूल के कण ये तुम्हें बता नहीं रहे कि जिस राह से तू आती थी उस रास्ते पर महाभारत के युद्ध के लिए जा रही श्री कृष्ण की अठारह अक्षौहिणी सेनाएं जाने वाली है। आज उस पथ से अलग हटकर खड़ी हो बावरी, लता कुंज की ओट छिपा ले अपने आहत प्यार को। आज तू पथ से दूर हट जा, उस लता कुंज की ओट में जिस कनु के कारण तेरा प्रेम व्यतीत हुआ, दुखी हुआ, उसे छुपा ले। आज इस गांव से द्वारिका की युद्धोन्मत्त सेनाएं गुजर रही है। मान लिया कि कनु तेरा सर्वाधिक अपना है, मान लिया कि तू उसके रोम रोम से परिचित है, मान लिया कि ये अगणित सैनिक एक एक उसके हैं, पर जान रख कि ये तुझे बिल्कुल नहीं जानते। पथ से दूर हट जा बावरी। हे राधा, जानती हूँ कि कनु सबसे अधिक तुम्हारा है, तुम उसके संपूर्ण व्यक्तित्व से परिचित हो। ये सारे सैनिक कनु के हैं, लेकिन ये तुम्हें नहीं जानते। यहाँ तक कि कनु भी इस समय तुम्हारे तुमसे अनभिज्ञ हो गए हैं। यह आम्र वृक्ष की डाल उनकी विशेष प्रिय थी। तेरे न आने पर सारी शाम इस पर टिक उन्होंने वंशी में बार बार तेरा नाम भर कर तुझे टेरा था। यहीं पर आम्र वृक्ष की डाल का सहारा लिए कनु बंसी बजा बजा कर तुम्हें पुकारा करते थे। आज यह आम की डाल सदा सदा के लिए काट दी जाएगी, क्योंकि कृष्ण के सेनापतियों के वायु वेगगामी रथों की गगनचुंबी ध्वजाओं में यह नीची डाल अटकती है। ये डाल जो तुम्हें बहुत प्रिय थी वो आज शायद काट दिए जाएगी तुम्हारे सेनापतियों के द्वारा।
और यह पथ के किनारे खड़ा छायादार पावन अशोक वृक्ष आज खंड खंड हो जाएगा तो क्या? यानी ये आम्र वृक्ष की डाल तो काट ही दी जाएगी, लेकिन साथ में ये पावन अशोक का वृक्ष भी इस पथ के किनारे यानी रास्ते के किनारे है, वो भी शायद काट दी, दिया जाएगा। यदि ग्रामवासी सेनाओं के स्वागत में तोरण नहीं सजाते तो क्या सारा ग्राम नहीं उजाड़ दिया जाएगा? यानी अगर इस पथ से जो सेनाएं जा रही है उनका स्वागत करने इसी आजू बाजू के गांव के ग्रामवासी रहने वाले लोग नहीं आते हैं तो शायद ये ग्राम भी, ये गांव भी उजाड़ दिए जाएंगे। दुख क्यों करती है पगली, क्या हुआ जो कनु के ये वर्तमान अपने तेरे उन तन्मय क्षणों की कथा से अनभिज्ञ है। उदास क्यों होती है ना समझ कि इस भीड़ भाड़ में तू और तेरा प्यार नितांत अपरिचित छूट गए हैं। अब ये युद्ध इतना प्रलयंकारी हो चुका है कि कनु के साथ तुमने व्यतीत किए हुए तन्मयता के क्षण, तन्मयता, तन्मय क्षणों की कथा यानी तन्मयता के जो क्षण थे वो अब भूल गया है। इस युद्ध की हड़बड़ाहट में तुम और तुम्हारे प्यार से अपरिचित होकर तुमसे दूर चले गए हैं कनु, तो तुम्हें उदास नहीं होना चाहिए। गर्व कर बावरी, कौन है जिसके महान प्रिय की अठारह अक्षौहिणी सेनाएं हो। उल्टा तुम्हें गर्व होना चाहिए, किसके प्रिय के पास अठारह अक्षौहिणी सेनाएं होती है, वह केवल तुम हो। एक प्रश्न, आगे का सर्ग। अच्छा मेरे महान कनु, मान लो कि क्षण भर को मैं यह स्वीकार लूँ कि मेरे ये सारे तन्मयता के गहरे क्षण सिर्फ भावावेश थे, सुकोमल कल्पनाएं थी, रंगे हुए अर्थहीन आकर्षक शब्द थे। राधा कृष्ण को अभी संबोधित करती है, वो बोलती है, अच्छा मान लिया कि एक क्षण के लिए मैं ये स्वीकार भी करती हूँ कि तुम्हें लेकर जो भी कुछ मैंने सोचा, जिया, वे सब मेरी तन्मयता के गहरे क्षण थे। तुम मेरे इन क्षणों को भावावेश कहोगे, कल्पनाएं कहोगे या रंगे हुए आकर्षक शब्द थे, लेकिन तुम्हारी दृष्टि से वो अर्थहीन थे। मान लो कि क्षण भर को मैं यह स्वीकार लूँ कि पाप पुण्य धर्माधर्म न्याय दंड क्षमाशील वाला यह तुम्हारा युद्ध सत्य था। यानी मैं मान लेती हूँ कि ये महाभारत का युद्ध पाप पुण्य धर्म अधर्म न्याय दंड क्षमाशील के बीच का युद्ध था इसलिए यह युद्ध होना इस युग का जीवित सत्य था, जिसके नायक तुम थे। तो भी मैं क्या करूँ कनु? मैं तो वही हूँ तुम्हारी बावरी मित्र, जिसे सदा उतना ही ज्ञान मिला जितना तुमने उसे दिया। तो भी ये सब मान लेती हूँ, फिर भी मैं तुम्हारे इस नायकत्व से परिचित नहीं हूँ। मैं तो वही तुम्हारी बावरी सखी हूँ, मित्र हूँ। तुमने मुझे जितना ज्ञान उपदेश दिया, मैंने उतना ही ज्ञान पाया है। मैंने सदैव तुमसे स्नेहासिक्त ज्ञान ही पाया है। जितना तुमने मुझे दिया है अभी तक, उसे पूरा समेट कर भी आसपास जाने कितना है तुम्हारे इतिहास का, जिसका कुछ अर्थ मुझे समझ नहीं आता है। राधा कहती है, प्रेम और सख्य भाव को तुमने जितना मुझे दिया है वह पूरा समेट कर संजो कर भी मैं तुम्हारे इतिहास को नहीं जान सकती हूँ। तुमने जो किया है इतिहास में, महान कार्य किए हैं, उसको मैं नहीं जान सकती हूँ। अपनी जमुना में जहाँ घंटों अपने को निहारा करती थी मैं, वहाँ अब शस्त्रों से लदी हुई अगणित नौकाओं की पंक्ति रोज रोज कहाँ जाती है। धारा में बह बह कर आते हुए टूटे रथ, जर्जर पताकाएँ किसकी है? जिस जमुना नदी में, उसके प्रवाह में मैं घंटों तक अपने को निहारा करती थी और तुम्हारे अंदर मैं खो जाती थी, अब उस नदी में शस्त्रों से लदी असंख्य नौकाएं जाती है कहाँ? और उस नदी की धारा में बहकर आने वाले टूटे रथ, फटी पताकाएं किसकी है? हारी हुई सेनाएं, जीती हुई सेनाएं, नभ को कंपाते हुए युद्ध घोष, क्रंदन स्वर, भागे हुए सैनिकों से सुनी हुई अकल्पनीय अमानुष घटनाएं युद्ध की, क्या ये सब सार्थक है? कनु, महाभारत का वह युद्ध जिसका कर्णधार तुम स्वयं को समझते हो, वह कुरुक्षेत्र जहाँ एक पक्ष की सेनाएं हारी, दूसरे पक्ष की सेनाएं जीती, यहाँ गगनभेदी युद्ध घोष होता रहा, यहाँ क्रंदन स्वर गूंजता रहा, अमानवीय क्रूर घटनाएं घटित हुई और उन घटनाओं से पलायन किए हुए सैनिकों सैनिक बताते रहे, क्या यह बात सब सार्थक है? चारों दिशाओं से उत्तर को उड़ उड़ कर जाते हुए गृद्धों को क्या तुम बुलाते हो, जैसे बुलाते थे भटकी भटकी हुई गायों को? गीध गीध पक्षी, गृद्धों को यानी गीध पक्षियों को चारों ओर से, चारों दिशाओं से जो उड़ रहे हैं उनको भी तुम बुलाते हो क्या, जैसे तुम भटकी हुई गायों को बुलाते थे? जितनी समझ तुमसे अब तक पाई है कनु, उतनी बटोर कर भी कितना कुछ है जिसका कोई भी अर्थ मुझे नहीं समझ में आता है।
यानी अब तक जितना मैंने तुम्हें समझ लिया है उसे सबको बटोर कर भी मैं कुछ चीज़ें समझ नहीं पाती हूँ। अर्जुन की तरह कभी मुझे भी समझा दो सार्थकता क्या है बंधु। मान लो कि मेरी तन्मयता के गहरे क्षण रंगे हुए अर्थहीन आकर्षक शब्द थे, तो सार्थक फिर क्या है कनु? पर इस सार्थकता को तुम मुझे कैसे समझाओगे कनु? जिस तरह तुमने कुरुक्षेत्र के युद्ध मैदान में अर्जुन को युद्ध का प्रयोजन समझाया, युद्ध की सार्थकता का पाठ पढ़ाया, वैसे मुझे भी युद्ध की सार्थकता समझाओ। यदि मेरी तन्मयता के गहरे क्षण तुम्हारी दृष्टि से अर्थहीन परंतु आकर्षक थे, तो तुम्हारी दृष्टि से सार्थकता क्या है कनु? आगे का सर्ग है शब्द अर्थहीन। शब्द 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 मेरे लिए सब अर्थहीन हैं, यदि वे मेरे पास बैठकर तुम्हारे कांपते अधरों से नहीं निकलते। शब्द शब्द शब्द, कर्म धर्म, कर्म स्वधर्म, निर्णय दायित्व, मैंने भी गली गली सुने हैं ये शब्द। राधा का चेतन मन अवचेतन मन को संबोधित कर रहा है। कनु, युद्ध की सार्थकता को तुम कै, मुझे कैसे समझाओगे? सार्थकता को बताने वाले शब्द मेरे लिए अर्थहीन हैं, मैं उनको नहीं समझती हूँ। मैंने गली गली कई स्थानों पर ये शब्द सुने हैं, कर्म, स्वधर्म, निर्णय, दायित्व। अर्जुन ने इनमें चाहे कुछ भी पाया हो, मैं इन्हें सुनकर कुछ भी नहीं पाती प्रिय। इन शब्दों में कर्म, स्वधर्म, निर्णय, दायित्व, इन शब्दों में अर्जुन ने कुछ पाया होगा, लेकिन मैं कुछ भी नहीं पाती हूँ, मैं नहीं समझ सकती। सिर्फ राह में ठिठक कर तुम्हारे उन अधरों की कल्पना करती हूँ जिनसे तुमने ये शब्द पहली बार कहे होंगे। जिन अधरों से तुमने पहली बार ये क-, ये शब्द कहे होंगे, उनकी सिर्फ मैं कल्पना ही करती हूँ। मैं कल्पना करती हूँ कि अर्जुन की जगह मैं हूँ और मेरे मन में मोह उत्पन्न हो गया है और मैं नहीं जानती कि युद्ध कौन सा है और मैं किसके पक्ष में हूँ। मैं सिर्फ कल्पना करती हूँ कि अर्जुन के स्थान पर मैं हूँ और मेरे मन में भी मोह उत्पन्न हो गया है। जैसे तुमने अर्जुन को युद्ध की सार्थकता समझाई है, वैसे मैं भी तुमसे समझूं। यद्यपि मैं नहीं जानती कि यह युद्ध कौन सा है, किसके बीच हो रहा है और मुझे किसके पक्ष में होना चाहिए।
और समस्या क्या है और लड़ाई किस बात की है, लेकिन मेरे मन में मोह उत्पन्न हो गया है क्योंकि तुम्हारे द्वारा समझाया जाना मुझे बहुत अच्छा लगता है। और सेनाएं स्तब्ध खड़ी है और इतिहास स्थगित हो गया है और तुम मुझे समझा रहे हो। लेकिन मेरे मन में यह उत्पन्न मोह उत्पन्न हुआ है क्योंकि तुम्हारा समझाया जाना मुझे अच्छा लगता है। जैसे अर्जुन को तुमने समझाया उसी प्रकार से मुझे भी समझाना। समझाते हुए बोलना मुझे बहुत अच्छा लगता है तुम्हारा। जब तुम मुझे समझाते हो तो लगता है जैसे युद्ध रुक गया है, सेनाएं स्तब्ध खड़ी हो गई है और इतिहास की गति रुक हो रुक सी गई है और तुम मुझे बस समझा रहे हो। कर्म, स्वधर्म, निर्णय, दायित्व, शब्द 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 मेरे लिए नितांत अर्थहीन है। ये सारे शब्द कर्म, धर्म, स्वधर्म, निर्णय, ये सारे शब्द मेरे लिए अर्थहीन हैं। मैं इन सबके परे अपलक तुम्हें देख रही हूँ। हर शब्द को अंजूरी बनाकर बूंद बूंद तुम्हें पी रही हूँ। इन शब्द के परे मैं तुम्हें देखती हूँ। मेरे तन्मयता के क्षणों में मैं तुम्हें देखती हूँ और तुम्हारा तेज मेरे जिस्म के एक एक मूर्छित संवेदन को धधका रहा है और तुम्हारा तेज मेरे ऊपर छा गया है। और तुम्हारे जादू भरे होठों से रजनीगंधा के फूलों की तरह टप टप शब्द झर रहे हैं, एक के बाद एक, एक के बाद एक। आभास होता है जैसे लगता है जैसे तुम्हारे जादू भरे होठों से एक एक शब्द रज, रजनीगंधा के फूलों की तरह झर रहे हैं। कर्म, स्वधर्म, निर्णय, दायित्व मुझ तक आते आते सब बदल गए हैं। मुझे सुन पड़ता है केवल राधन राधन राधन। कनु, जिन शब्दों का तुम उच्चारण करते हो, कर्म, स्वधर्म, निर्णय, दायित्व, ये शब्द मुझ तक आते आते बदल जाते हैं। मुझे तो ये शब्द इस तरह सुनाई देते हैं, ऐसे लगते हैं तुम बोल रहे हो राधे राधे राधे। शब्द शब्द शब्द, तुम्हारे शब्द अगणित है कनु, संख्यातीत, पर उनका अर्थ मात्र एक है, मैं मैं, केवल मैं। तुम्हारे द्वारा कहे जाने वाले शब्द असंख्य है, संख्यातीत है, लेकिन उनका एक ही अर्थ है। मैं समझती हूँ उनका एक ही अर्थ, जो कि है मैं, मैं, केवल मैं, राधे।
फिर उन शब्दों से मुझी को इतिहास कैसे समझाओगे कनु? अब बताओ कनु। कान्हा, इन शब्दों से तुम मुझे इतिहास कैसे समझाओगे, जो कि तुम्हारे होठों से जो शब्द निकलते हैं वो मुझ तक आते आते बस उसका राधे राधे हो जाता है। उसी शब्दों से तुम मुझे इतिहास कैसे समझाओगे? इस प्रकार से हमने देखा डॉक्टर धर्मवीर भारती जी की कनुप्रिया अर्थात राधा महाभारत युद्ध की उसी समस्या तक पहुंचती है जहां दूसरे पात्र भी हैं, परंतु कनुप्रिया उस समस्या तक अपने भावा भाव स्तर अथवा तन्मयता के क्षणों द्वारा पहुंचती है। यह सब उसके अनजाने में होता है, क्योंकि कनुप्रिया की मूल प्रवृत्ति संशय अथवा जिज्ञासा नहीं है, अपितु भावोत्कट तन्मयता है।